Hello students, welcome to Abhilakshya Academy. Abhilakshya Academy में आप सभी का स्वागत है और आज की वीडियो में हम यहाँ पर देखेंगे delhi police constable का 27 नवंबर 2020 का शिफ्ट 2 Reasoning का क्वेश्चन पेपर आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और देखेंगे किस तरह के क्वेश्चन 2020 में आए हैं और किस तरह से हमें क्वेश्चंस को अटेंड करना होता है जब एग्जाम होता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। देखो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो एनालॉगी का है और ये भी वर्ड एनालॉगी है। मतलब यहाँ पर आपको देखना होता है कि स्वेटर और वूल का जो आपस में रिलेशन है वही चौक का होना चाहिए किसी और लेटर के, किसी और वर्ड के साथ। अगर यहाँ पर आप समझो तो स्वेटर देखा जाए तो स्वेटर किससे बनता है? वूल से, है ना। स्वेटर किससे बनता है? वूल से। तो चौक हमें बताना है कि किससे बनेगी। ठीक है, कुछ लोगों जल्दी से एकदम से दिमाग में आता है कि डस्टर होगा आंसर, लेकिन ऐसा डस्टर नहीं है। इसमें पूछा गया है कि स्वेटर और वूल का जो रिलेशन है वो ये है कि स्वेटर को बनाने के लिए वूल की जरूरत पड़ती है, ऐसे चौक को बनाने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी? तो वो लाइमस्टोन से बनता है। ठीक है, किससे बनता है? लाइमस्टोन, चूना पत्थर से बनता है। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, कोई भी डाउट इसमें नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देख रहे हो कंप्लीशन ऑफ फिगर। ठीक है, कंप्लीशन ऑफ फिगर। आप यहाँ पर देखो कि एक फिगर गिवन है और फिगर का एक पार्ट मिसिंग है, उस एक पार्ट मिसिंग को हमें कंप्लीट करके इन ऑप्शंस में से सेलेक्ट करना है। अगर यहाँ पर आप देखोगे तो हम ये कह सकते हैं कि ये देखो, जब ये स्क्वायर कंप्लीट होगा तो ये वाला जो स्क्वायर है वो यहाँ पर भी बनेगा, ये लाइन यहाँ पर भी आएगी, ये इस तरह से बनेगा। ठीक है, और ये अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पर भी एक स्क्वायर बन रहा है, स्क्वायर बनाने के लिए एक लाइन की जरूरत है, तो ऐसी फिगर हमारी बनेगी। ठीक है, बिल्कुल समझ आया होगा यहाँ तक। अब यहाँ पर ये फोर्थ ऑप्शन पे अगर हम देखें तो यहाँ पर ये लाइन पूरी नहीं बनी, ये गलत हो गया। यहाँ पर ये दो लाइन बननी चाहिए थी, ये गलत हुआ। यहाँ पर आपने देखा कि ये लाइन पूरी कंटिन्यू नहीं हुई और यहाँ पर आप देख रहे हो बिल्कुल जैसे हमने फिगर बनाई है बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर सेम फिगर है। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन में Reasoning में ही कहीं ना कहीं प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन डाल दिया गया है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि अ लॉस ऑफ 26%, अगर बात करें 26% की हानि 24% के लाभ में अगर परिवर्तित हो जाती है तो एक सैनिटाइजर की बोतल का विक्रय मूल्य 185 रुपये बढ़ जाता है। तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है, समझते हैं। अगर क्रय मूल्य मैं 100 रुपये मान रहा हूँ, अगर क्रय मूल्य मतलब सीपी अगर मैं 100 रुपये मान रहा हूँ, तो ये कह रहा है कि 100 रुपये की बोतल अगर मैं पहले 26% के लॉस पर बेचता तो मेरा जो एसपी होता वो कितना होता, 74 रुपीज़ होता। और अगर इसी वस्तु को बाद में बेचा गया, कितने पर प्रॉफिट बढ़ गया ना, प्रॉफिट हो गया अब, तो 24% का अगर प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है, 24% का अगर प्रॉफिट हो जाएगा तो कहीं ना कहीं वो 124 में बिकेगी। ठीक है, 124 में बिकेगी।
अगर मैं CP 100 मान रहा हूँ तब ये है, ठीक है, तब वैल्यूज ये होनी चाहिए। तो हमारा SP कितना बढ़ गया, आप ये देखोगे 50 बढ़ गया, लेकिन 50 की वैल्यू क्वेश्चन में 185 रुपये बढ़ाई गई है। तो आप ये देखो कितना गुणा करें, हमने कहा अगर इस जीरो को हटाएं तो 5 का 3 गुना 15 और 5 का 7 गुना 35, और इस जीरो को हटाने के लिए 10 से भाग कर लेते हैं, तो मतलब 37/10 का गुणा करना है। तो इसको भी 37/10 से गुना कर दो, तो मतलब 0 से 0 कैंसिल हो जाएगी और 37 से गुना हो जाएगा 370। इसका क्या आ जाएगा क्रय मूल्य, जो आपने क्रय मूल्य माना था उसकी वैल्यू ये आनी चाहिए। ठीक है, तो उम्मीद है ये वाला पॉइंट भी आपको क्लियर रहा होगा। यहाँ तक इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। अगर आप फिर भी कोई डाउट है, आप अपनी स्टडीज़ कर रहे हैं और यहाँ पर आपको कोई भी डाउट निकलता है तो आप Abhilakshya Academy के नाम से Telegram Group है, आप उसमें वो पोस्ट कर सकते हो क्वेश्चन, उसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नंबर सीरीज है। नंबर सीरीज में हमेशा आपको देखो कि धीरे धीरे नंबर्स इंक्रीज हो रहे हैं, धीरे धीरे नंबर इंक्रीज हो रहे हैं। ऐसा नहीं हो रहा है कि एकदम से number double triple 4 times या 5 टाइम्स हो गया है ना। तो कहीं ना कहीं हमें क्या करना है, इस सीरीज का डिफरेंस निकालना है। इस सीरीज का क्या निकालना है, डिफरेंस निकालना है। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो आप ये कहोगे भाई 2 का डिफरेंस है। ठीक है, नेक्स्ट आप देखोगे तो 5 का डिफरेंस है। यहाँ पर आप देखोगे तो 12 का डिफरेंस है। यहाँ पर आप देखोगे तो ठीक है 9 का डिफरेंस है। यहाँ पर आप देखोगे तो कितना 30 का डिफरेंस है। फिर से यहाँ पर आप देखोगे कितना डिफरेंस आ रहा है, 1 3 13 का डिफरेंस है। फिर यहाँ पर आप देखोगे तो 15 में से 9 गए 6, और यहाँ पर डिफरेंस आ रहा है 13 में से 8 के 556। ठीक है, तो ये डिफरेंस हमारा आ रहा है। अगर यहाँ पर हम देखें ध्यान से क्वेश्चन को तो हम ये कह सकते हैं कि ये ऑल्टरनेट सीरीज भी कुछ कुछ बन रही है, लेकिन ये डिफरेंस पे बन रही है। देखो यहाँ पर आप देखोगे +4 हो रहा है, 9 से 13 +4 हो रहा है, तो शायद आगे भी डिफरेंस +4 का ही होना चाहिए। और 13 + 4 यहाँ 17 आएगा और 17 जुड़कर यहाँ पर कितना आ जाएगा 162। ये बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगर और एक और नंबर पूछा गया होता तो हम बाकी जो सीरीज ये जो चल रही है सीरीज इसका हम डिफरेंस देखते। ठीक है, और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 8 का डिफरेंस है, फिर आगे आप देखोगे तो सॉरी यहाँ पर 10 का डिफरेंस है, इनके बीच में 2 और 12 के बीच में। फिर आप देखोगे 18 का डिफरेंस है। ठीक है, फिर आप देखोगे कितना 26 का डिफरेंस है। ठीक है, तो यहाँ पर 8 का डिफरेंस, फिर 8 का डिफरेंस फिर से चल रहा है। और अगर ऐसा नंबर ढूंढना होता तब ऐसा करते, नहीं तो टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। 162 आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ से समझ आया होगा। ऑल्टरनेट सीरीज थी लेकिन ये डिफरेंस में, मतलब डिफरेंस ऑल्टरनेटली चल रहा था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
यहाँ पर आप देख रहे हैं 13 13 15 27 47 67 97 एंड 153। ठीक है, ओके। डिफरेंस निकालते हैं सबसे पहले। अगर यहाँ पर हम डिफरेंस देखें तो 0 आ रहा है, यहाँ पर आप डिफरेंस देखोगे 2 आ रहा है, यहाँ पर आप डिफरेंस देखोगे तो यहाँ पर 2 और 1 12 का डिफरेंस है। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो 20 का डिफरेंस है, फिर यहाँ पर भी इनके बीच में भी 20 का ही डिफरेंस है। ठीक है, और यहाँ पर आप देखोगे तो 30 का डिफरेंस है, और यहाँ पर आप देखोगे तो 13 में से 7 गए, आपके पास 6, और 14 में से 9 गए, 5, 56 का डिफरेंस है, 56 का डिफरेंस है। ठीक है, अब देखो क्या हो सकता है, ये देखो 20 और 20 दो बार आ रहे हैं, फिर 30 भी आ रहे हैं। असल में ये 20 और 30 ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये 5 के और 6 के स्क्वायर के आसपास हैं, तो शायद कुछ ऐसा लॉजिक लग रहा हो। ठीक है, चलो देखते हैं। ये हो सकता है 1 का स्क्वायर -1 हो, ये 2 का स्क्वायर 4 -2 हो, बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। 1 का स्क्वायर -1 1 ही 0 आ जाएगा, 2 का स्क्वायर 4 -2 2 आ जाएगा। यहाँ पर आप देखोगे 3 का स्क्वायर 9 होता है, लेकिन इसमें 3 प्लस करना पड़ रहा है। यहाँ पर आप देखोगे 4 का स्क्वायर 16 प्लस 4 करना पड़ रहा है, 5 का स्क्वायर 25 माइनस 5 करना पड़ रहा है, 6 का स्क्वायर 36 माइनस 6। ठीक है, मतलब आप देख रहे हो 1 2 3 4 5 इन सभी का तो स्क्वायर चल रहा है, लेकिन एक बार दो बार तो माइनस हो रहा है, -1 -2, फिर +3 +4 प्लस -6 -5 -6। तो अब होगा कितना, 7 का स्क्वायर प्लस 7 होगा। तो 7 का स्क्वायर कितना आ जाएगा 49, 49 और 7 आप देखोगे तो कितना आ जाएगा 56 ही आएगा। ठीक है, एक सेकेंड, नहीं नहीं, ये तो 56 तो इसी का था, 7 का स्क्वायर प्लस 7, तो अब डिफरेंस जो है 8 का स्क्वायर प्लस 8 होगा। तो 8 का स्क्वायर 64, 64 प्लस 8 आप करोगे तो 72, और 72 डिफरेंस यहाँ आना चाहिए इन दोनों का डिफरेंस। तो जब आप इसमें ऐड करोगे तो ये आ जाएगा 5, 5 और 7 12, और यहाँ पर 225 इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर 3। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, इसमें ये कोई भी डाउट इसमें किसी भी तरह का नहीं होना चाहिए। ठीक है, आगे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैथमेटिकल इक्वेशन का, और यहाँ पर क्या करना होता है, सिंबल्स को चेंज करके हमें इस इक्वेशन को करेक्ट करना होता है। और अगर यहाँ पर हम फर्स्ट ऑप्शन देखें, देखो पहले तो वो ऑप्शन देखो जिसमें डिवाइड आ रहा है, ऑप्शन नंबर 3 में डिवाइड आ रहा है देखो, और डिवाइड ये कह रहा है कि डिवाइड और प्लस को इंटरचेंज कर दें, मतलब अगर यहाँ पर प्लस आ जाए और यहाँ पर ये डिवाइड आ जाए तो पहली बात तो ये 8 जो है वो 100 से भाग पूरी तरह हो नहीं पाएगा। मतलब अगर इस इक्वेशन को देखें 15 गुना 8 बटे में 100 आएगा, और ये 100 पूरी तरह से नहीं कट पाएगा और डेसिमल में आंसर आएगा। इसका मतलब ये थर्ड ऑप्शन तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता है, मैंने पहले ही कैंसिल कर दिया।
अब आप देखो, अगर मैं मल्टीप्लाई फर्स्ट ऑप्शन को देखो, मल्टीप्लाई और माइनस को चेंज कर दें, मतलब मल्टीप्लाई की जगह माइनस और माइनस की जगह क्या कर दें, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पर आप इसको डिवाइड करोगे तो 31 मल्टीप्लाई बाय 15 माइनस 8 प्लस 100, तो आप देखोगे गुणा करोगे बड़ा आएगा और ये भी प्लस 100 करोगे तो और 51 तो आ ही नहीं सकता है। तो इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन गलत है, एग्जैक्टली निकालने की जरूरत नहीं है। सेकंड ऑप्शन देखोगे, मल्टीप्लाई को हमें प्लस करना है और प्लस को हमें मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पर देखो आप इसको गुणा करोगे तो 800 आ जाएगा, यहाँ पर इसको डिवाइड करके देखोगे 31 और ये इतना करके 51 वैसे भी नहीं आने वाला। तो दो ऑप्शंस हमारे, तीन ऑप्शंस हमारे गलत हो जाते हैं, तो चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ही होगा। ठीक है, चेक करने की वैसे ज़रूरत नहीं है, जब तीन ऑप्शंस गलत हो जाते हैं तो एक ऑप्शन तो हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा, लेकिन फिर भी आपके सामने करके देख लेते हैं। ठीक है, माइनस की जगह प्लस, ठीक है, और प्लस की जगह माइनस। तो यहाँ पर डिवाइड करोगे इसको तो 31 प्लस 15 अट्ठे 120 माइनस 100 करोगे, 120 में से 100 गए 20 और 20 और 31 51 आ जाएगा, और ये बिल्कुल फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सेट रहेगा। ठीक है, तो उम्मीद है समझ आया होगा यहाँ तक आपको, कोई भी डाउट किसी भी तरह का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें, सेलेक्ट the option. देखो कभी भी ना इसको इस तरह से मत समझना कि ए बी सी डी तो अगला नंबर क्या आएगा, मतलब ए बी सी अगला नंबर क्या आएगा, सीरीज नहीं है। पहले आप ध्यान से पढ़ो, select the option that is related to figure C in the same way that figure B is related to A. मतलब ये जो दो फिगर हैं ये आपस में किसी तरह से रिलेट कर रहे हैं, तो ये सी और डी भी आपस में रिलेट कर रही होंगी। कहने का मतलब ये है कि ये एनालॉगी का क्वेश्चन, नॉन वर्बल रीजनिंग का एनालॉगी का क्वेश्चन है। और यहाँ पर अगर हम इनके बीच में रिलेशन देखें तो मैं ये कह सकता हूँ ये जो फिगर है ये कहीं ना कहीं बिल्कुल उल्टी हो गई है। ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं वाटर इमेज हो गई है, तो ये जो इमेज है इसकी भी वाटर इमेज यहाँ बन जाएगी। ठीक है, ये जो जे बन रहा है ये कहीं ना कहीं 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज टर्न हुआ, तो ये भी एंटी क्लॉकवाइज टर्न होगा, तो ये ऐसे आएगा जे। ठीक है, तो हमारे पास देखो कितने ऑप्शन, देखो ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है, ये भी गलत हो गया। ठीक है, तो हमारे पास दो ऑप्शन बचे, दो ऑप्शन में देखो क्या चेंज है। ठीक है, ये वाला देखो, आप देखो यहाँ पर ये फिगर जो थी वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेम थी, तो यहाँ पर ये जो एरो है वो भी बिल्कुल सेम होना चाहिए। ठीक है, तो इसका मतलब आंसर हमारे ये बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, तो उम्मीद है समझ आया होगा आपको। पहले ऑप्शंस कैंसिल आउट करते चलो, हो सकता है सारी चीज़ें निकालने की ज़रूरत ही ना पड़े। स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं कि भाई एक एक चीज़ को फाइंड आउट करते हैं फिर एग्जैक्टली मैच करते हैं, ऐसा नहीं करना है। ऑप्शंस को एलिमिनेट करो, जितना हो सकेंगे ऑप्शंस को एलिमिनेट करो, और ऑप्शंस में जो बचेंगे उसमें देखो क्या डिफरेंस है, उसको उस डिफरेंस को फाइंड आउट करने की कोशिश करो क्वेश्चन में से। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Of the four given words have the certainly similar One is different and select the different option. Fox, queen, deer and deer cub. देखो फॉक्स फीमेल, लोमड़ी फीमेल है, ठीक है, रानी फीमेल है, डियर फीमेल है, और डियर कब, डियर कब, डियर क्या कब क्या होता है, डियर कब क्या होता है, कहीं ना कहीं डियर का मतलब जो हिरण का बच्चा होता है ना, डियर कब को उसको बोलते हैं। तो उसमें मेल और फीमेल का तो नहीं पता चल रहा है, तो ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, उम्मीद है यहाँ पर समझ आया होगा। ऐसा ही क्वेश्चन इसके 30th में भी आया था, बिल्कुल करेक्ट। तो सॉरी 3 दिसंबर में भी आया है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 11 और 141 का कुछ रिलेशन है, तो 17 का किसके साथ रिलेशन होगा, ठीक है, देखते हैं। अगर यहाँ पर देखें हम, ये कहीं ना कहीं 11 का कितने मल्टीपल के आसपास जा रहा है, ये 13 के मल्टीपल के आसपास जा रहा है। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं 13 का मल्टीपल होता है 143। जब आप 11 को 13 से मल्टीप्लाई करोगे तो 143 आएगा। हो सकता है इसमें से 2 माइनस करके 141 बनाया गया हो। ठीक है, यहाँ पर भी चेक कर लेते हैं। तो 17 को अगर मैं 13 टाइम्स कर देता हूँ तो 221 होता है। इसमें से भी अगर 2 माइनस करेंगे तो 219। अच्छा ठीक है, ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा। ठीक है, स्क्वायर भी हो सकता है, 11 का स्क्वायर करोगे तो 121 प्लस 20 करेंगे तो शायद 141 आ जाए। 17 का स्क्वायर करोगे 289, 289 प्लस 20 करोगे तो आंसर नहीं है। ठीक है, तो उम्मीद है यहाँ तक ये समझ आया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, paper folding and cut as the paper cutting and folding का क्वेश्चन है। पहले ये पेपर था स्क्वायर पेपर, इसको फोल्ड कर दिया गया, फिर इसको नीचे फोल्ड कर दिया गया और इस पर डिजाइन बना दिया गया। जब आप इसको ऊपर करोगे ओपन तो कहीं ना कहीं ये ऐसा ही डिजाइन सामने आएगा। ठीक है जी, और फिर ये इधर भी बनेगा, तो हमारा ये डिज़ाइन नहीं बनेगा, देखो ये भी नहीं बनेगा, ये और ये बनेगा, लेकिन ये इनमें ज़्यादा क्लोज है, ये कहीं ऐसा तो नहीं इधर बने थे, बिल्कुल बीच में बने थे, तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। ठीक है जी, उम्मीद है यहाँ तक समझ आया होगा। यहाँ तक बिल्कुल इसमें कोई भी डाटा आपको किसी भी तरह का नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहे हैं, select the option that is related to figure C in the same way figure B is related to relate figure A। ठीक है, अब आप यहाँ पर देखो पहले कि अगर ये एक फिगर थी, पहले इन दोनों का रिलेशन देखना है, फिर इन दोनों का सेम होगा। तो अगर ये देखें तो ये कहीं ना कहीं 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घूमा है, 90 डिग्री कितनी की दिशा में घूमा है, घड़ी की दिशा में घूमा है, और कहीं ना कहीं जब ये घूमे हैं तो इन एरो को रिप्लेस कर दिया गया, ये वाला एरो इस तरफ आ गया है और ये वाला एरो इस तरफ आ गया है, बिल्कुल ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये फिगर 90 डिग्री घड़ी की दिशा में घूम रही है और इनके एरोज को बदल दिया गया है। तो जब इसको 90 डिग्री रोटेट करोगे तो कहीं ना कहीं ये एरो इस तरफ आएंगे और ये यहाँ पर आएगा और ये ब्लैंक सर्कल यहाँ पर आएगा, लेकिन इनके एरो बदल दिए जाएंगे। तो मतलब ये जो ओपन है वो यहाँ आ जाएगा, ठीक है, ये जो ओपन है वो यहाँ आ जाएगा और जो क्लोज है वो यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, आप ये भी बोल सकते हो कि ये बदल नहीं गए हैं, आप ये भी बोल सकते हो कि ये जो एरो थे वो दूसरी तरफ खोल दिए गए हैं। ठीक है, ये जो एरो है ये इस तरफ खुल जाएंगे, ठीक है, चेंज हो जाएंगे। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही बनेगा, क्योंकि इसमें नहीं है ऐसा, इसमें तो दोनों फिगर सेम आ रही है, इसमें भी दोनों फिगर सेम आ रही है, इसमें सेम है लेकिन ये 90 डिग्री कुछ नहीं घुमाया अलग से। ठीक है, इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा दिया गया 90 डिग्री। ठीक है, तो ध्यान रखना क्वेश्चन का, सारी चीज़ों को देखना है। नेक्स्ट 730 143, ठीक है, क्लस्टर का सेट दिया है, इनमें से कौन सा मैच करेगा ये आपको देखना है। ठीक है, ओके, 7 को अगर हम मल्टीप्लाई करें इससे तो 30 3 7 21, 210 ना, ये तो दूर चला गया। इनको प्लस करते हैं 37, 37 का कितना टाइम्स हो सकता है, 3 टाइम्स नहीं, ये तो 111, 4 टाइम्स हो सकता है। 4 7 28, 3 4 12, 12 और 2 14, ये हो सकता है शायद। 4 7 28, 2 3 4 12, 13 14, 114, ठीक है, ये भी हो सकता है। 148, ओके 148 आ रहा है, इसमें से शायद 5 माइनस कर दिए गए हों। ठीक है, मतलब इसका पहले हमने प्लस करके कितना टाइम्स किया, 4 टाइम्स किया और 148 आया, उसमें से 5 माइनस करके आया होगा। अब ये एग्जैक्टली कैसे पता चले, चलो देखते हैं। इसमें 5 5 और 6 टोटल मिलाकर कितने आ रहे हैं, 11। 11 का 4 गुना करें तो 44, 44 में से 5 माइनस कर दो, नहीं ये गलत है। 8 और 33 कितना आ जाएगा ये 41। ठीक है, 41 का 4 गुना करोगे तो 4 1 4, 4 चौक 16, 164 माइनस 5 करेंगे तो 159 आएगा। 6 और 9 15, 15 का 4 गुना 60 होगा, ये तो वैसे ही दूर हो गया। 18 और 9 ये कितना आ जाएगा आपके पास, 27। 27 का 4 गुना करोगे तो 4 28, 4 7 28, 2 चौक 8 और 9 10, 108, ये भी नहीं है, ये भी नहीं था, ये क्लोज लग रहा है ज़्यादा क्योंकि इसका आंसर कितना आया था, 159 आया था। ओके ओके ठीक है। क्या ये बोल सकते हैं जितना 7 था शायद 7 से 2 कम यहाँ पर माइनस हुआ हो, ठीक है, शायद ऐसा कुछ हो। तो यहाँ पर अगर 8 है तो 8 में से 2 कम मतलब 6 माइनस करके देख लेते हैं तो 158, हाँ ये बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। तो इस तरह से आप पता लगा सकते हो, काफ़ी सारे लॉजिक इसमें लग पा रहे थे लेकिन वो फेल हो रहे थे, ठीक है। चलो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और वेन डायग्राम में स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, स्टेटमेंट के हिसाब से हमें डायग्राम बनाने हैं। असल में सिलोजिज्म की स्टेटमेंट है, इनमें से आपको बताना है इनमें से कौन सा बिल्कुल ठीक बन रहा है, ठीक है। ऑल फ्लास्क are strainers, अगर सारे के सारे फ्लास्क जो हैं वो क्या हैं, स्ट्रेनर्स हैं, तो ऐसा बनेगा डायग्राम। और सारे स्ट्रेनर बाउल्स हैं, सारे स्ट्रेनर जो हैं वो बाउल हैं, तो हमारा आंसर क्या आना चाहिए, ऑप्शन नंबर 2, बिल्कुल ऐसा ही बन रहा है, ठीक है। उम्मीद है यहाँ तक ये समझ आया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा, एम्बेडेड फिगर का। एम्बेडेड फिगर की अगर हम बात करें तो ये वाली फिगर ना बिल्कुल एग्जैक्टली देखो यहाँ पर लिखा हुआ भी है रोटेशन अलाउड नहीं, मतलब आप इसको घुमाकर नहीं ढूंढ सकते हो, ऐसी की ऐसी फिगर ये कहीं ना कहीं आपकी मिलनी चाहिए। अब देखो ये स्ट्रेट लाइन है, ऐसे जाना चाहिए, यहाँ पर ऐसी कोई फिगर यहाँ पर नहीं जा रही है, ठीक है। यहाँ पर ये हो सकता है, देखो ये ऐसा आ रहा है, लेकिन ये वाली लाइन छोटी है काफ़ी, ये काफ़ी बड़ी थी। थर्ड फिगर में देखो ये बिल्कुल एग्जैक्टली सही आ रही है, है ना, इतनी ही लंबी आ रही है, और ये ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट है, फोर्थ में तो नहीं बन रहा है, ठीक है। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया। अगर ये रोटेशन अलाउड कर देता ना तो शायद ये वाला भी एक फिगर ऐसी बन जाती सही, ठीक है, लेकिन रोटेशन अलाउड नहीं थी, ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं और सीरीज़ का ये क्वेश्चन है, सीरीज़ का क्वेश्चन है। और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये जो फिगर है यहाँ पर आई है, ये जो मतलब ऐसे ही राइट एंगल बना हुआ है, और यहाँ पर ये जो रोम्बस है वो यहाँ पर आ गया और ये लाइन जो है यहाँ पर चली गई है, ठीक है। ये दो फिगर एक जैसी है, बस इसमें भी रोम्बस और लाइन ने चेंज किया है, ये दोनों भी एक जैसी होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसा ही, बस ये लाइन यहाँ पर आ जाएगी, बार जो है, और ये रोम्बस यहाँ पर आ जाएगा, और ऐसा ही ऑप्शन हमें ढूंढना होगा। ऑप्शन नंबर 1 बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है जी। उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ आ रहा है, ठीक है, आप सीख पा रहे हो बेहतर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Select the Venn diagram that represent the same relation. Okay, cornflakes, cumin और ब्रिंजल, मतलब कॉर्नफ्लेक्स, जीरा और बैंगन, इनका आपस में कोई रिलेशन है ही नहीं। कॉर्नफ्लेक्स जीरा नहीं हो सकता, बैंगन जीरा नहीं हो सकता, बैंगन कॉर्नफ्लेक्स नहीं हो सकता, तो तीनों अलग अलग हैं, ऑप्शन नंबर 3। ठीक है जी, उम्मीद है यहाँ तक समझ पा रहे हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है कि फॉलोइंग सीरीज को कंप्लीट करना है, ये जो सीरीज बनी हुई है इसको कंप्लीट करना है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये दो फिगर देखो एक जैसी आ रही है, लेकिन ये फिर चेंज हो गई, ये दोनों एक जैसी आ रही है, ये दोनों फिगर एक जैसी थी, ये दोनों फिगर एक जैसी, और ये दोनों भी सेम रहनी चाहिए। तो ऐसी ही यहाँ पर ये फिगर आनी चाहिए। ऑप्शंस को कैंसिल आउट करो, ये गलत है, ठीक है जी, और बाकी ठीक आ रही है। चलो नेक्स्ट, ये जो है फिगर ये कहीं ना कहीं 180 डिग्री रोटेट कर दी गई है, तो एरो ऐसे आ गया। ये 180 डिग्री रोटेट कर दिया तो ऐसे आ गया, तो ये 180 डिग्री रोटेट कर देगा तो ये आ जाएगा ऐसे एरो, ठीक है जी। और यहाँ पर आप देखोगे ये गलत है, ठीक है। अब ऑप्शन नंबर थर्ड पर आते हैं, ये दोनों एक जैसे हैं, ये दोनों एक जैसे हैं, ये दोनों एक जैसे होने चाहिए, और ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। ऐसा नहीं है यहाँ पर, ये गलत है, ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आ रहा है, इसमें कोई भी डाउट किसी भी तरह का नहीं है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि इनमें से हमें फिगर कंप्लीट करनी है, ठीक है, कंप्लीशन ऑफ फिगर, फिगर को क्या करना है, कंप्लीट करना है। अगर यहाँ पर आप देखोगे तो ये जो सर्कल आ रहा है ये कंप्लीट होगा, यहाँ से एक लाइन जा रही है ये कंप्लीट होगी, यहाँ पर स्टार स्टार यहाँ पर बनेंगे, और ये जो लीव्स हैं वो देखो एक दूसरे की तरफ पॉइंट कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी एक दूसरे की तरफ पॉइंट करने चाहिए। और ऑप्शन नंबर देखो ये लाइन यहाँ पर कंप्लीट नहीं हुई, ये गलत, यहाँ पर ये लाइन कंप्लीट नहीं हुई, ये गलत, और यहाँ पर अगर हम देखें इन लीव्स की डायरेक्शन गलत है, ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल करेक्ट आंसर, ठीक है जी। उम्मीद है यहाँ तक आपको ये भी समझ आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इसको करेक्ट कर लो, शायद आपको ना दिख रहा हो, ये परसेंटेज है, ये प्लस माइनस है, ये हैश है, परसेंटेज है, एट the rate है, डॉट है, और ये एंड का साइन है, प्लस माइनस है, ये डॉट है, एंड एट the rate और हैश, ठीक है जी। इसको ठीक कर लेते हैं। इसने पूछा कि परसेंटेज के अपोजिट में बताओ, परसेंटेज के अपोजिट में, परसेंटेज के अपोजिट में, ठीक है। इन दोनों के में अगर फर्स्ट और सेकंड में देखें तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि परसेंटेज कॉमन है, ठीक है। परसेंटेज क्लॉकवाइज अगर इनको लिखें हम, परसेंटेज हैश और प्लस माइनस, ठीक है। हमेशा क्या करते हैं, जब भी कोई भी दो डाइस सेलेक्ट कर लो आप, उन दो डाइसेस में अगर कोई एक एलिमेंट कॉमन है तो वहीं से स्टार्ट करके हमें सारे नंबर क्लॉकवाइज में लिख लेने हैं। तो percentage hash plus minus, percentage dot at the rate, ठीक है, ये इसके अपोजिट हो गया, ये इसके अपोजिट हो गया। परसेंटेज के अपोजिट में क्या आएगा, परसेंटेज के अपोजिट में क्या आएगा, एंड आएगा। परसेंटेज के अपोजिट में क्या आएगा, एंड। ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि प्लस माइनस अपोजिट किसके, एट the rate के, स्टार, ओके ये स्टार रहा होगा, सॉरी, ये स्टार रहा होगा, ठीक है। स्टार जो है वो किसके अपोजिट है, हैश के, और यहाँ पर जो बचा हमारे पास एट the rate किसके अपोजिट है, ये। लेकिन हमसे पूछा था परसेंटेज के, तो परसेंटेज के अपोजिट में क्या आ जाएगा, जो हमें दिख नहीं रहा है इन दोनों डाइसेस में, ठीक है, एंड। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये क्लियर रहा होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो मिरर इमेज बनानी है पब्लिकेशन वर्ड की, और यहाँ पर इसने ये भी बोला है मिरर राइट में रखना है। राइट में रख लो चाहे लेफ्ट में रख लो, उससे कोई फर्क कभी भी नहीं पड़ता है, ठीक है। तो जब आप इसको देखोगे तो पूरा वर्ड चेंज होना चाहिए, मतलब मिरर के पास कौन सा लेटर है, एन, तो एन ही आना चाहिए, ठीक है। ये ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। उम्मीद है यहाँ तक समझ आया होगा। चलो अब जो दो ऑप्शन बचे हैं उसमें मैं देखो कौन कौन से क्या क्या चीज़ें अलग हो रही है, यहाँ तक ठीक है, ठीक है। अब आप देखोगे पब्लिकेशन PUBLI, तो PUBLI आना चाहिए, PUBIL नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड बिल्कुल सही आ रहा है, ये गलत हो गया यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो इक्वालिटी का कोड हमें दिया हुआ है 22832631827, कंफर्म का कोड 2465211894, रिसोर्स का कोड। देखो रिसोर्स का कोड, अगर ये डायरेक्ट कोडिंग का क्वेश्चन होता तो एस कहीं ना कहीं इन दोनों वर्ड में मौजूद होता, लेकिन ये डायरेक्ट कोडिंग का क्वेश्चन है नहीं, मतलब देख देख कर नंबर नहीं उठाने, आपको कोड बनाना पड़ेगा, ठीक है। पहले देखते हैं इनके बीच में क्या लॉजिक है। इक्वालिटी की अगर हम बात करें, यहाँ पर लिख लेते हैं इक्वालिटी, ठीक है। और इक्वालिटी का अगर मैं यहाँ पर कोड लिख लेता हूँ, नो सॉरी नंबर लिख लेता हूँ, E5 पर आता है, Q17 पर आता है, U21 पर आ रहा है, A1 पर आ रहा है, L12 पर, I9, T20 और Y25, ठीक है, इस पर आ रहा है। इसका जो कोड दिया हुआ वो लिख लेते हैं 22832631827, ठीक है जी, ये दिया हुआ है कोड हमें। अब यहाँ पर देखते हैं क्या लॉजिक है, ठीक है। चलो देखो ऐसा समझ आ रहा है कि ये जो है 25, ये 7 बन गया, 2 और 5 7, 2 और 0 2 बन गए हैं, 2 प्लस 0 मिलकर 2 बन गए हैं, ठीक है। 1 प्लस 2 मिलकर ये 3 बन गए हैं, ये ठीक आ रहा है। 2 प्लस 1 मिलकर ये 3 बन गए, 1 प्लस 7 मिलकर ये 8 बन गए हैं, ओके ठीक है। जो डबल लेटर्स थे, मतलब डबल डिजिट के नंबर थे, उनको प्लस करके लिख दिया है। जो डबल डिजिट के नंबर थे उनको क्या कर दिया, प्लस करके लिख दिया है, ठीक है। और जो सिंगल डिजिट के नंबर हैं अगर आप देखोगे ई का ऑपोजिट we होता है, वी का नंबर है ये, ठीक है। 1 1 का ऑपोजिट जेड होता है, जेड का 1 नंबर है ये। 9 का ऑपोजिट आई का ऑपोजिट are होता है, आर का नंबर है ये 18, ठीक है। तो यहाँ से हमें समझ आया जो सिंगल डिजिट है उनको तो ऑपोजिट लेटर का नंबर लिख दिया गया है, और जो डबल डिजिट है उनको क्या कर दिया गया है, डिजिट्स को प्लस करके लिख दिया गया है। तो हम यहाँ पर कोड ढूंढ सकते हैं अब। तो रिसोर्स का अगर मुझे कोड पता करना है, रिसोर्स का अगर मुझे कोड पता करना है, पहले नंबर लिख लेते हैं। R18 पर आता है E5 S19 O15 U21 R18 C3 और E5, ठीक है। अगर यहाँ पर हम डबल डिजिट वालों को पहले लेटर को प्लस कर लेते हैं, 1 और 8 मिलकर के आ जाएंगे 9, ठीक है। 1 और 9 मिलकर, या E5 है, 5 का ऑपोजिट V22 आ जाएगा, ठीक है। 1 और 9 10 हो जाएगा, 10 आएगा। 1 और 5 6 आ जाएगा, 2 और 1 3 आ जाएगा, 1 और 8 9 आ जाएगा। 3 का ऑपोजिट मतलब सिंगल डिजिट है तो डबल इसका ऑपोजिट लेटर कौन सा होगा, X24 आ जाएगा। 5 का ऑपोजिट मतलब ई का ऑपोजिट V होता है, V22, ठीक है। तो ये नंबर आना चाहिए 922106 392422, ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये नहीं मैच हो रहा है, ये गलत है, ये गलत है, और यहाँ पर 36, यहाँ पर 63। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको नहीं है। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, बहुत हटके था क्वेश्चन, लेकिन कर सकते हो आप आसानी से। नंबर्स लिखने से ना बहुत कुछ पता चल जाता है, अगर आप लेटर्स के नंबर लिखोगे तो काफ़ी कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखो कि हमें यहाँ पर डाइस गिवन है और आपको बताना है कि इस डाइस को, ये जो ओपन डाइस आपको गिवन है, ये इसको क्लोज करके इनमें से कौन सी फिगर बनेगी, इनको क्लोज करके इनमें से कौन सी फिगर बनेगी, ठीक है। आप यहाँ पर देखो, कभी भी एक ओपन डाइस के अंदर ना एक स्ट्रेट लाइन में एक छोड़कर एक फेस हमेशा अपोजिट होता है, ऐसे ही यहाँ पर, और जो प्लस है वो रिमेनिंग फेस के अपोजिट होगा। मतलब आप ये बोल सकते हो सर्कल के अपोजिट में ब्लैंक है, डॉट के अपोजिट में भी ब्लैंक है, और प्लस के अपोजिट में भी क्या हो जाएगा, प्लस ब्लैंक फेस हो जाएगा। मतलब हमारे पास 3 ब्लैंक फेसेस है। चलो ठीक है, अगर फर्स्ट को देखें, ऑप्शन देखो, इनमें से सारे भी सही हो सकते हैं, 2 भी सही हो सकते हैं, 3 भी सही हो सकते हैं, हो सकता है केवल एक ही सही हो गई। चलो यहाँ पर आप देखो तो प्लस के ऑपोजिट में क्या था, ब्लैंक हो सकता है, नीचे वाला फेस क्या हो, ब्लैंक हो। ये जो दो ब्लैंक हमारे पास बाकी है, हो सकता है ये दो ब्लैंक हो, मतलब एक के ऑपोजिट में अगर डॉट है यहाँ, मतलब अगर ब्लैंक है तो हो सकता है एक के ऑपोजिट में डॉट हो और एक के ऑपोजिट में सर्कल हो, ठीक है, ये बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। सेकंड वाला देखते हैं, प्लस के ऑपोजिट में पीछे ब्लैंक फेस हो सकता है, डॉट के ऑपोजिट में ब्लैंक फेस हो सकता है, ब्लैंक के ऑपोजिट में हो सकता है सर्कल हो, ठीक आ रहा है। सर्कल के ऑपोजिट में नीचे ब्लैंक हो सकता है, डॉट के ऑपोजिट में ये भी ब्लैंक हो सकता है, ब्लैंक के ऑपोजिट में हो सकता है पीछे प्लस गिवन हो सकता है ये भी can be, ठीक है। ऐसा ही यहाँ पर भी होगा, डॉट के ऑपोजिट में पीछे ब्लैंक फेस हो सकता है, सर्कल के ऑपोजिट में ब्लैंक फेस, और हो सकता है जो प्लस नहीं दिख रहा है वो नीचे हो, जिसके ऑपोजिट में क्या होगा, ब्लैंक फेस। चारों ही बन पा रहे हैं और option number first 1 2 3 4 is the correct answer.
ठीक है जी, उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया है, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है, सजेशन देना चाहते हैं, फीडबैक देना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हमेशा welcome है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इनमें से हमें एक अलग फिगर फाइंड आउट करनी है। ठीक है, आप देख रहे हो ऑड वन आउट। ठीक है, आप यहाँ पर देखो क्या ऐसा दिखाई दे रहा है। देखा जाए तो इस फिगर की चार साइड्स हैं, तो चार ही ये फ्लावर बने हुए हैं। ठीक है, ऐसा ही यहाँ पर भी चार साइड्स हैं, चार फ्लावर। यहाँ पर आप देखो पेंटागन है, पांच साइड है, पांच साइड के पांच फ्लावर। तो यहाँ पर आप देखो 1 2 3 4 5, यहाँ पांच साइड है तो चार फ्लावर कैसे हुए? तो ये आपका करेक्ट आंसर है, यही आपका क्या है, ऑड वन आउट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। ये आपको फिर से एम्बेडेड फिगर के देखो दो क्वेश्चन हैं यहाँ पर। ठीक है, चलो यहाँ पर इस फिगर को हमें यहाँ पर ढूंढना है, कहाँ पर बनेगा। ये नहीं है, इसमें तो है ही नहीं, गलत है ये। सेकंड में देखिए तो ये हो सकता है यहाँ पर ये हो, ये बन रहा है, और मैं यहाँ पर ऐसे नहीं बन पा रहा है, इसमें तो उल्टा बना हुआ है, रोटेशन की वजह से गलत हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल करेक्ट है, रोटेशन अलाउड नहीं है, ध्यान रखना है, इसको पढ़ना है, रोटेशन अलाउड नहीं है, मतलब आप फिगर को घुमा नहीं सकते हो, घुमा कर चेक नहीं करना है। ठीक है, और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से हमें odd one out find out करना है। ठीक है, स्क्वायर के अंदर ये छोटा स्क्वायर, ठीक है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल, पेंटागन के अंदर पेंटागन, और यहाँ पर हेक्सागन के अंदर हेक्सागन। गलत आंसर ये है, क्योंकि स्क्वायर यहाँ पर आप बाकी फिगर में देखो कि ट्रायंगल, ये दोनों फिगर क्या है, एक ही साइज़ के हैं, ये दोनों फिगर क्या है, एक ही साइज़ की है, ये दोनों फिगर एक साइज़ की है, लेकिन यहाँ पर स्क्वायर के बाहर जो है क्रॉस इंटरसेक्ट हो रहा है छोटे वाला स्क्वायर, और ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, ऑड वन आउट है। तो उम्मीद है यहाँ तक आपको ये समझ आया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको किसी भी तरह का नहीं है। ठीक है, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह का कंटेंट मैं लाता रहता हूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें जो भी लोग delhi police constable की तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, और अच्छे से पढ़ते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में हम एक नया सेट देखेंगे मैथ्स का। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, जय हिंद।